नमस्कार, अगर आपको Facebook से पैसे कमाने हैं तो Facebook पर एक पेज बनाना ही पड़ेगा। बिना पेज बनाए Facebook से पैसे नहीं कमा सकते। पेज और प्रोफाइल में अंतर क्या होता है पहले तो आप यह समझ लीजिए। प्रोफाइल एक व्यक्तिगत होता है, यानी कुछ लिमिटेड लोगों तक ही सीमित रहता है वो, जैसे आपके फ्रेंड हो गए, परिवार के लोग हैं, उन्हीं तक वो सीमित रहता है और उसको कंट्रोल कर सकते हैं। पेज क्या एक पब्लिशर का काम करता है, यानी अगर आप कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं तो आपको पेज बनाना पड़ेगा, आप वीडियो क्रिएट करते हैं तो पेज बनाना पड़ेगा, कोई भी सामाजिक संगठन है तो आपको पेज बनाना पड़ेगा। बिना पेज बनाए आप Facebook से पैसे नहीं कमा सकते। इस वीडियो में हम एक पेज बनाएंगे, उसको कैसे कस्टमाइज करेंगे, उस पर वीडियो कैसे अपलोड करेंगे, उसका थंबनेल कैसे लगाएंगे, सारा कुछ डिटेल में बताएंगे इस वीडियो में। अब फेसबुक पेज बनाने के लिए सबसे पहले आप Facebook को खोल लीजिए यहाँ पे, और जो आपका प्रोफाइल है, पर्सनल प्रोफाइल की डीपी जो दिख रही है, उसी डीपी पे हम इसे खोल लेते हैं। अभी जो पेजेस दिख रहा है इस पे हम क्लिक करेंगे और जो क्रिएट दिख रहा है यानी पेज क्रिएट, इस पे हम क्लिक करेंगे। अब गेटेड स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। देखिए अब यहाँ पे आपको एक नाम चुनना है। नाम आपका यूनिक होना चाहिए जो पेज बना रहे हैं, जिससे लोगों को याद रहे। कई लोग क्या करते हैं कि नाम को इतना लंबा कर देंगे कि वो याद ही नहीं रहता। तो नाम को यूनिक रखिए। अगर आपके नाम से है तो कोई दिक्कत नहीं, आपके संगठन के नाम से है तो कोई दिक्कत नहीं, आप क्रिएटर हैं और जिस थीम पे आप वीडियो बनाते हैं, यानी जिस कैटेगरी का आपका वीडियो है उससे रिलेटेड या मिलता जुलता ही नाम रखिए और लोगों को याद भी रहे। तो यहाँ पे एक हम नाम रख लेते हैं अपने पेज का। अब जैसे हमारा नाम, जैसे हम रख लेते हैं कुंज टेक्निकल। अब यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे क्या है, कैटेगरी पूछ रहा है ये Facebook जानना चाह रहा है कि जो आपने पेज बनाया है, जो नाम रखा है आपने कुंज टेक्निकल हमने जो रखा है, उस कैटेगरी क्या है, उस पर वीडियो किस कैटेगरी का अपलोड करेंगे। ये कैटेगरी चुनना बहुत जरूरी है। जैसे मान लीजिए अगर आपका कुकिंग का है चैनल, तो आप कुकिंग से कुकिंग का कैटेगरी रखिए। आप कॉमेडी का है तो कॉमेडी का रखिए, एजुकेशन का है तो एजुकेशन का, टेक्निकल का है तो टेक्निकल का, ब्यूटी टिप्स के बारे में अगर आप बता रहे हैं फेसबुक पे तो उसका कैटेगरी रखिए आप। यानी इससे क्या होगा कि जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे, मान लीजिए आप एजुकेशन का वीडियो अपलोड करते हैं तो Facebook क्या करेगा, जो एजुकेशनल वाले ऑडियंस है उनके पास आपके वीडियो को सुझाव में भेज देगा, तो जिससे आपके वीडियो पर व्यू जाएंगे। तो आपको कैटेगरी चुनना है। चूंकि हम यहाँ पे हमारा जो है साइंस एंड टेक्निकल से रिलेटेड है, तो यहाँ पे हम टेक्निकल ही चुनेंगे। यहाँ पे जैसे ही हमने यहाँ पे टेक लिखा, यहाँ पे जो हमारी कैटेगरी है साइंस एंड टेक्निकल का, जो हम चैनल बना अपना पेज बना रहे हैं वो साइंस एंड टेक्निकल से रिलेटेड है, तो यहाँ पे हम साइंस एंड टेक्निकल ही सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे यहाँ से। अब यहाँ देखिए, यहाँ पूछ रहा है कि जो आप पेज बनाए हैं वो किसी प्रोडक्ट को सेल करने के लिए बनाए हैं या क्रिएटर आप हैं, या कोई वीडियो अपलोड करते हैं, पर्सनल आपका है तो ये नीचे वाले को क्लिक कीजिए। अगर आपका कोई संगठन है, कोई एनजीओ है तो आप ऊपर वाले को क्लिक कीजिए। हम यहाँ पे नीचे वाले को ही क्लिक करेंगे क्योंकि हम क्रिएटर हैं।
और आप क्रिएटर हैं तो नीचे वाले को ही क्लिक कीजिए। अब यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे कहा है आपका पेज तैयार हो गया है। अब यहाँ पे आपको डीपी लगाना है और इसका बैक कवर लगाना है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम एक अपना डीपी लगा लेते हैं, प्रोफाइल पिक्चर। हमने यहाँ पे एक प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ बैक कवर, हमने एक बैक कवर बना रखा है। ये जो कैम, ये जो कैमरा दिख रहा है इस पे हम क्लिक करेंगे और गैलरी में आ जाएंगे और एक हम बैक कवर भी लगा लेंगे इसका। अब देखिए बैक कवर भी लग गया, यहाँ पे बैक कवर हो गया, डीपी हो गया। अब यहाँ पे नेक्स्ट का हम करेंगे। अब देखिए यहाँ से कह रहा है कि आप अपने फ्रेंड को अपने पेज पे इनवाइट कर सकते हैं। हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, इनवाइट हम बाद में कर लेंगे, पहले पूरा इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको डन कर देना है। यहाँ पे आपका पेज क्रिएट हो गया है, यानी बेसिक चीज जो होती है वो सारा कुछ सेट हो गया है। कुछ इसमें हम और सेटअप करेंगे। यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे, कुछ एडिट कर लेते हैं। यहाँ पे एडिट पे जाएंगे, देखिए हमारा प्रोफाइल पिक्चर हो गया है। अवतार आपको लगाना चाहे तो लगा लीजिए। ये हमारा बैक कवर हो गया। यहाँ पे बायो लिख दीजिए कि आपका जो पेज बना है उस पेज के बारे में यहाँ पे लिख दीजिए, सौ शब्दों तक यहाँ पे लिख सकते हैं। अब बायो में अब अगर आपका कुकिंग का है तो कुकिंग से रिलेटेड, ब्यूटी टिप्स का है तो ब्यूटी का, एजुकेशन का, यानी जो कुछ आप वीडियो में बताएंगे वो यहाँ पे आपको लिखना है, जिससे कि कैटेगरी मालूम चल जाए। अभी चूंकि हम ऐसे ही लिख देते हैं टेक्निकल, टेक्निकल हम सपोर्ट कर देते हैं। यहाँ पे टेक्निकल सपोर्ट के बारे में हम यहाँ बता रहे हैं, तो हमने यहाँ पे बायो में टेक्निकल सपोर्ट लिख दिया। यहाँ से वापस आ जाएंगे। अब देखिए डीपी हो गया, बैक कवर हो गया, बायो भी हो गया, हमारा पेज की कैटेगरी भी हो गया साइंस एंड टेक्निकल का। अगर आप यहाँ एड्रेस देना चाहें तो एड्रेस दे सकते हैं, फोन नंबर देना चाहें तो फोन नंबर दे सकते हैं, ईमेल देना चाहें तो मेल दे सकते हैं। अब आपको यहाँ पे एडिट करके जो कुछ देना है आपको यहाँ पे आप कर सकते हैं। आप यहाँ पे हॉबीज लिख सकते हैं, फीचर डाल सकते हैं। आप यहाँ पे देखिए लिंक का करने के लिए यहाँ पे जब ऐड करेंगे तो यहाँ पे जो है सोशल मीडिया का जो लिंक होता है, यहाँ पे जैसे प्लेटफॉर्म पे आ गए तो Instagram, Threads, Twitter, Snapchat, YouTube, TikTok, Twitch, WhatsApp, जिसका भी लिंक देना चाहें वहां पे आप लिंक दे सकते हैं। हम यहाँ पे रहने देते हैं अभी फिलहाल। और ये आपका पेज कंप्लीट हो गया है। ठीक, अब यहाँ से जो थ्री डॉट है इस पर क्लिक करके देख सकते हैं कि दूसरे लोगों को आपका पेज कैसे दिखाई देगा। देखिए बिल्कुल प्रोफाइल की ही तरह ही दिख रहा है ये, बशर्ते इसमें फ्रेंड नहीं दिखेंगे, इसमें लाइक दिखेंगे, फॉलोअर्स दिखेंगे, जो कि यहाँ जीरो जीरो है क्योंकि अभी हमने बना रखा है इसे। अब इस पे वीडियो कैसे अपलोड करेंगे, हमें इसे यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। वीडियो अपलोड करने के लिए Facebook का क्रिएटर स्टूडियो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। जैसे YouTube के लिए वाईटी स्टूडियो होता है, वैसे ही Facebook के लिए क्रिएटर स्टूडियो है। क्योंकि हम यहाँ से पहले से डाउनलोड करके बैठे हैं तो हम क्रिएटर स्टूडियो पे आ जाते हैं। यहाँ क्रिएटर स्टूडियो खोल लेंगे, हमने यहाँ पे साइन इन कर रखा है।
और ये जो पेंसिल का निशान दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपने पेज वहां बनाया था ना, ये यहीं शो करने लगेगा। अब यहीं से आपको, अगर आपको रील डालना है तो रील यहीं से अपलोड कीजिए, वीडियो डालना है तो वीडियो यहीं से, फोटो यहीं से। इससे क्या, आप वीडियो अपलोड वहां भी कर सकते हैं Facebook से ही, लेकिन वहां से आपको ना थंबनेल डाल पाएंगे ना उसका डिस्क्रिप्शन लिख पाएंगे। यहाँ पे क्या है कि आप थंबनेल भी अपलोड कर देंगे और डिस्क्रिप्शन लिख देंगे। अब हम एक वीडियो अपलोड कर लेते हैं, यहाँ से कोई भी एक, एक वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से। अब यहाँ पे क्या है, आपको वीडियो का टाइटल लिखना है, कुछ भी आप लिख सकते हैं जिससे रिलेटेड आपका है। हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि Facebook पर, Facebook par paise kaise banaye, कैसे बनाएं, और यही, यही चीज हम डिस्क्रिप्शन में भी लिख देंगे। अब फिर आते हैं यहाँ पे थंबनेल लगा लेंगे। देखिए थंबनेल लगाना बहुत जरूरी है। हम यहाँ पे एक थंबनेल लगा लेते हैं कोई भी एक, ठीक। थंबनेल हो गया, टाइटल हो गया, और यहां से जब नेक्स्ट करेंगे और यहां से पब्लिश कर देंगे तो वीडियो फेसबुक पेज पे अपलोड हो जाएगा और उस वीडियो से आप पैसे कमा सकते हैं। अगर आपको कुछ मन में प्रश्न हो तो आप कमेंट करिए, हम उसका जवाब भी दे देंगे आपको। I hope कि आप बिल्कुल अच्छी तरह से समझ गए होंगे पेज बनाना, पेज कैसे बनाते हैं, उस पर कैसे वीडियो अपलोड करते हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, शुभकामनाएं।